ओम नारायण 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 नारायण। दोस्तों, आज हम Zee5 की Darbaan इस फिल्म का Review करने वाले हैं। आज से करीब दो से सवा दो महीने पहले यानी 4 दिसंबर 2020 को इसे Zee5 पर रिलीज़ किया गया था। मराठी फिल्म मेकर Bipin Nadkarni जी ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है। रविंद्रनाथ टैगोर जी की लघु कथा शॉर्ट फिल्म खोका बाबूर प्रत्यावर्तन पर यह सीरीज सॉरी ये फिल्म आधारित है। फिल्म में मुख्य भूमिका में है Sharib Hashmi, Sharad Kelkar, Rasika Dugal आदि आदि। देखिए, एक 2020 की एक बहुत ही महत्वपूर्ण फिल्म में इसे कहूँगा जो मुझसे देखना रह गई थी, मतलब पता नहीं छूटी गई थी मुझसे देखना। ज़्यादा इस फिल्म का कोई प्रमोशन भी नहीं हुआ था, किसी भी बड़े जो इंडस्ट्री से जुड़े हुए बड़े बड़े क्रिटिक्स है, किसी ने भी इस फिल्म का Review तक नहीं किया हुआ, तो मुझसे बस ये फिल्म पता नहीं छूट गई थी। ज़्यादा किसी ने मुझे इसे रिकमेंड भी नहीं किया था। पर जब आ, अभी जनवरी में करीब एक महीने पहले मैंने 2020 की टॉप 10 बेस्ट फिल्म्स की जब मैंने लिस्ट बनाई थी, तब जाकर मुझे कुछ मित्रों ने कमेंट सेक्शन में इस फिल्म को रिकमेंड किया कि मैं इस फिल्म को देखूं, इसका Review करूं। तो तब तक मैंने लिस्ट बना दी थी टॉप 10 बेस्ट फिल्म्स की, नहीं तो ये फिल्म पक्का उस लिस्ट में अपनी जगह ज़रूर बनाती, टॉप 10 बेस्ट 2020 के टॉप 10 बेस्ट फिल्म्स की लिस्ट में। जब मैंने इस फिल्म को अभी देखना शुरू किया कल ही, तो बार बार मुझे एक ही फिल्म की याद आ रही थी, वो है Netflix इंडिया Netflix की The White Tiger. दोनों ही फिल्में एक दूसरे से एग्जैक्टली अपोजिट है, एग्जैक्टली हर एक चीज, हर एक सीन, हर एक डायलॉग, पूरी की पूरी फिल्म की थीम, कंसेप्ट, जो कुछ भी फिल्म कहना चाहती है, हर एक बात दोनों फिल्मों की एक दूसरे से बिल्कुल ही अपोजिट है। और दोस्तों, इससे एक बात हमें स्पष्ट रूप से पता चलती है कि अगर किसी कहानी को रविंद्रनाथ टैगोर जी जैसे कोई इतने महान व्यक्तिमत्व जब लिखते हैं, तब उसमें समाज का चित्रण कैसे किया जाता है वो हमें Darbaan से पता चलता है। और दूसरी तरफ अगर कोई वामपंथी फिल्म मेकर, कोई कम्युनिस्ट फिल्म मेकर अगर कोई कहानी लिखते हैं या फिल्म बनाते हैं तो उसमें समाज का चित्रण कैसे किया जाता है, यह हमें The White Tiger इस फिल्म को देखकर पता चलता है। दोनों ही दो फिल्में एक दूसरे से बिल्कुल ही अपोजिट, दोनों में समाज का चित्रण भी बिल्कुल ही एक दूसरे से अपोजिट। एक एक करके हम पहले बात करते हैं। सबसे पहले Darbaan की कहानी। 1971 के धनबाद से धनबाद हमें फिल्म की शुरुआत में दिखाया जाता है, जहां पर कोयले की खदानों को सरकार अपने नियंत्रण में ले लेती है। तो जो कोयले की खदानों के मालिक है वे रस्तों पर आ जाते हैं, उनके हाथ में कुछ भी नहीं बचता, सरकार उनको कोई कंपनसेशन वगैरह कुछ भी, मुआवजा वगैरह कुछ भी सरकार नहीं देती है। तो ऐसे ही एक कोयले के खदान के, धनबाद के कोयले के खदान के जो मालिक है नरेंद्र त्रिपाठी, उनके और उनके परिवार का एक नौकर जो उनके परिवार के ही एक हिस्से की तरह है, रायचरण, जो कैरेक्टर Sharib Hashmi ने प्ले किया है रायचरण का, इन दोनों के बीच के रिश्ते की ये कहानी है। अब नरेंद्र त्रिपाठी का जो बेटा है अनुकूल, उसका ध्यान रायचरण रखता है। तो अनुकूल और रायचरण, इन दोनों के बीच के बॉन्ड, लगाव की, प्रेम की ये पूरी की पूरी कहानी है, ऐसा हम कह सकते हैं। पर अब जब नरेंद्र त्रिपाठी आ, सब कुछ खो देते हैं, सरकार उनकी कोयले की खदानों को अपने नियंत्रण में जब ले लेती है तो उनके पास कुछ भी नहीं बचता। एक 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 करके उन्हें अपने सारे नौकरों को घर से, काम से निकाल देना पड़ता है। काम से निकालने से पहले एक सीन में उनकी मानसिक व्यथा को, नरेंद्र त्रिपाठी की मानसिक व्यथा को हमें दिखाया गया है, जहां पर वो कहते हैं कि इतनी हमने इतने वर्षों तक मेहनत की, इस सब का हमें क्या मिला? हमने हमारे जो जितने भी हमारे यहाँ पर लोग काम करते हैं उनको अपने एक परिवार के हिस्से की तरह हमने रखा, उनको जीवन की मतलब सभी प्रकार की सुविधाएं दी, उनके बच्चों के पढ़ाई लिखाई हर प्रकार का हमने उनका ध्यान रखा, और आज आज ये सब कुछ एक झटके में हमसे छूट गया, हम कुछ भी नहीं कर पा रहे। तो ये एक मानसिक व्यथा नरेंद्र त्रिपाठी की फिल्म की शुरुआत में हमें दिखाई गई है। हाँ, आखिरकार नरेंद्र त्रिपाठी को अपनी हवेली को बेच देना पड़ता है, वो वहाँ से चले जाते हैं, रायचरण भी अपने गांव में वापस आ जाता है। इसके बाद फिल्म 20 वर्ष आगे बढ़ जाती है। अनुकूल अभी बड़ा हो गया है, आ, अच्छी खासी उसे नौकरी है, वो फिर से पैसे उसने कमा लिए हैं और अपनी हवेली को वो वापस से खरीद लेता है। अब 20 वर्ष के बाद में वो जब वापस गांव में आता है हवेली को खरीदने के बाद में, तो वो सबसे पहले जाकर रायचरण से मिलता है उसके गांव में जाकर, जहां पर वो खेतीबाड़ी वगैरह कर रहा होता है अपनी पत्नी के साथ में। रायचरण की पत्नी का कैरेक्टर Rasika Dugal ने प्ले किया है। तो अनुकूल आकर कहता है कि आ, क्या तुम वापस आ सकते हो हवेली में? अनुकूल को अभी एक दो वर्ष का बेटा हो गया है और वो रायचरण वो चाहता है कि रायचरण ही अपने उसके बेटे का ध्यान रखे, क्योंकि बचपन में अनुकूल का ध्यान रायचरण नहीं रखा था। तो रायचरण तुरंत मान जाता है और वो अपने हवेली में वापस आ जाता है और अनुकूल के बेटे के साथ में उसका इस प्रकार से लगाव बन जाता है, वो तुरंत वो उनको छोटे बाबू छोटे बाबू कहकर दिन भर बस उनके ही पीछे वो लगा रहता है। पर एक दिन जब वो फूल तोड़ रहा होता है रायचरण कमल के, तो पीछे से अनुकूल का बेटा अचानक से गायब हो जाता है। उसके साथ क्या होता है कुछ भी पता नहीं चलता। और इस घटना के कारण, इतनी दुखद घटना के कारण सब टूट जाते हैं। जो अनुकूल है, अनुकूल की जो पत्नी है Flora Saini ने कैरेक्टर प्ले किया है, वो भी अंदर से पूरी तरीके से टूट जाती है। और सबसे ज़्यादा इस बात का आघात अगर किसी को लगता है तो वो है रायचरण। वो पश्चाताप की अग्नि में इस प्रकार से जलने लगता है और इसके बाद में इस पश्चाताप के कारण वो किस प्रकार से मानसिक पीड़ा उससे होती है, जो उसकी मानसिक अस्थिर, मानसिक रूप से वो एक प्रकार से अस्थिर हो जाता है, ये सब कुछ फिर हमें फिल्म में आगे दिखाया गया है। यानी प्रेम, विश्वास, कर्तव्य, ईमानदारी और पश्चाताप, इन मानवीय भावनाओं के बारे में ये फिल्म बहुत कुछ कहने का प्रयास करती है। अब देखिए, अगर आपने The White Tiger को देखा होगा तो उस फिल्म का भी मूल विषय यही है, एक मालिक और नौकर के बीच के रिश्ते को ही वहां पर भी दिखाया गया है। पर वो फिल्म किस कंक्लूजन पर निकलती है, देखिए फिल्म ये कहती है कि भाई भारत की जो दस हजार वर्ष पुरानी महान सभ्यता है ना, एक कटाक्ष के रूप में, एक तंज कसने के रूप में इस वाक्य को उन्होंने उपयोग किया है कि भाई महान सभ्यता।
कहना तो वो ये चाहते कि भाई भारत की सबसे सभ्यता एकदम घिनौनी है, पर डायरेक्टली वो ऐसा नहीं कहा है उन्होंने। ये कहा है कि भाई भारत की जो महान दस हज़ार वर्ष की सभ्यता है ना, उसने हमें क्या दिया है? एक मुर्गे का पिंजरा दिया है। अब ये मुर्गे का पिंजरा क्या है? फिल्म में ये कहा गया है कि भाई इस देश का जो अमीर वर्ग है या जो मालिक होते हैं, वे अपने नौकरों को डरा कर रखते हैं, धमका कर रखते हैं। ये कहते कि भाई अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगे तो हम तुम्हारे परिवार की और तुम्हारी हत्या कर देंगे। और इस कारण से जो एम्प्लॉई है या जो नौकर है वो अपने मालिक की डर कर, डर के कारण वो उनकी बात मानता है। और इस डर को ही फिल्म में मुर्गे का पिंजरा कहा गया है। और फिल्म आगे अंत में एक और कंक्लूजन पर निकलती है, वो ये कि अगर किसी नौकर को इस पिंजरे को तोड़ना है तो उसके पास में एक ही, दो ही रास्ते हैं, एक तो है जुर्म और दूसरा है पॉलिटिक्स। इसके बगैर वो इस पिंजरे को तोड़ ही नहीं सकते। और फिल्म के अंत में गिल्ट का, पश्चाताप का भी मजाक उड़ाया गया है। अब वहाँ पर फिल्म में जो नौकर है वो जान पूछकर अपने मालिक के बेटे की हत्या करता है। Darbaan में तो गलती से वो बेटा खो जाता है, अनुकूल का खो जाता है या उसकी मृत्यु पर गलती से होता है। रायचरण जान पूछकर उसने वहां पर कुछ भी नहीं किया होता, फिर भी वो पश्चाताप की अग्नि में जल रहा है रायचरण। और दूसरी तरफ The White Tiger में जो नौकर है उसने जान पूछकर अपने मालिक के बेटे की हत्या की है, सोच समझकर पूरी प्लानिंग करके हत्या की है, पर फिर भी वो फिल्म एंडिंग में गिल्ट का, पश्चाताप का मजाक उड़ाती है। ये कहा गया है कि भाई जो पुरानी बॉलीवुड की हिंदी फिल्में वगैरह होती है, वहाँ पर आ, कोई व्यक्ति खून वगैरह करता है तो वो बस ऐसे डरता है, पश्चाताप की अग्नि में जलता है, ये सब फालतू की बातें हैं। इस प्रकार से गिल्ट का, पश्चाताप का वहाँ पर मजाक भी उड़ाया गया है। इसके साथ में The White Tiger में समाज का भी बहुत ही ज़्यादा निगेटिव, नकारात्मक चित्रण किया गया है, जहाँ पर लोग बस आ, सारे के सारे लोग जातिवादी मानसिकता से इतने ज़्यादा ग्रसित हो चुके हैं, बस लोग एक दूसरे को मार रहे हैं। और जो गांव है उन गांवों को इतना घिनौना दिखाया है, इतना घिनौना दिखाया है, मतलब गांव के लोग जैसे राक्षस होते हैं, इस प्रकार से गांवों का चित्रण वहां पर किया गया है। इसी के अपोजिट अगर आप Darbaan को देखेंगे तो देखिए, जब रायचरण अपने गांव में आता है, फिल्म की शुरुआत में ही वो शादी का एक सीन दिखाया गया है, कितना सुंदर गांव का माहौल, कितनी सुंदर वो शादी दिखाई गई है, लोग कितने प्यार से मिलजुल कर एक दूसरे के साथ में रहते हैं। और यही सच्चाई है। देश में साढ़े सात लाख से भी ज़्यादा भारत में गांव है। आज भी आप भारत के गांव-गांव में घूमकर देख लीजिए, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, भारत के गांव-गांव में आप घूमकर देख लीजिए, यही जो एकता है, प्रेम है, ये आपको हर एक जगह पर देखने को मिलेगा। छोटे-छोटे गांव में आज भी कोई छोटा सा फंक्शन होता है, शादी होती है, कोई कार्यक्रम होता है, कोई उत्सव होता है, तो पूरा का पूरा गांव एक साथ में मिलजुल कर उस उत्सव को मनाता है। शादी में पूरा का पूरा गांव आकर खाकर चला जाता है, फिर भी किसी को, कोई किसी को रोकता टोकता तक नहीं है। ये सच्चाई है, ये रियलिटी है, और ये रि-, ये रियलिटी वही दिखा सकता है जिसने सच में भारत के गाँवों को देखा है।
<laughs> पर दूसरी तरफ The White Tiger, उस नॉवेल को लिखने वाले कुछ ऑस्ट्रेलियन इंडियन मूल के हैं, जो डायरेक्टर है वो अमेरिकन मूल के हैं, और ये लोग अपने एयर कंडीशन रूम्स में बैठकर भारत के गांवों का बिल्कुल ही एक अपोजिट चित्रण करते हैं। 130 करोड़ 140 करोड़ की आबादी वाले इस देश में से कुछ गिनी चुनी कहीं पर हुई घटनाओं को, एक एक व्यक्तिगत अपराध को उठाते हैं और उसको पूरे देश की तस्वीर के रूप में ये अपनी फिल्मों में प्रेजेंट करते हैं कि भाई ये है भारत, ये है भारत की दस हजार वर्ष पुरानी सभ्यता। अगर आप किसी व्यक्ति के एक व्यक्तिगत गलत मा, मानसिकता को, आपराधिक मानसिकता को किसी व्यक्ति की दिखाते हैं, वो एक अलग बात है, पर आप पूरे के पूरे देश को सर्टिफिकेट देते हैं, देश की दस हजार वर्ष पुरानी सभ्यता को सर्टिफिकेट देते हैं, देश की यही देश की तस्वीर है ये जब आप दिखाते हैं ना, तो ये तो बिल्कुल ही अपोजिट है। ऐसा देश नहीं है। जिन्होंने देश को देखा ही नहीं है, भारत के गांवों को देखा ही नहीं है, जो इस देश की संस्कृति को समझते ही नहीं है, जिन्होंने ब्रिटिशों और वामपंथियों के द्वारा लिखा गया झूठा इतिहास पढ़ा है, वही लोग इस प्रकार का झूठा चित्रण कर सकते हैं और अपने एयर कंडीशन रूम्स में बैठकर ये इस प्रकार से समाज को सर्टिफिकेट बांटने का काम करते हैं। इन्होंने कभी भी ना गांवों को देखा है, ना ही इस देश की संस्कृति को समझने का कभी प्रयास किया है। ये ऐसी कुछ बातें जो कम्युनिस्ट फिल्म मेकर्स होती है उनके फिल्मों में ये अवश्यंभावी होता है दिखाना, ये कंपलसरी ये बातें वो दिखाते हैं। इन सब के अलावा एक और बात जो कंपलसरी दिखाई जाती है वो ये कि जो उद्योगपति है, कोई बिजनेसमैन है, इवन कोई बनिया ही क्यों ना हो, कोई छोटा मोटा दुकानदार ही क्यों ना हो, उनको बहुत ही ज़्यादा मतलब बस वो लूट रहे हैं, दूसरों को मार रहे हैं, निचोड़ रहे हैं, इस प्रकार से उनको दिखाया जाता है। आप इवन गैंग्स ऑफ वासेपुर में जो खदानें, खदानों के मालिक वगैरह उन, उन, उनको कैसे दिखाया है वो आप देख लीजिए। यहाँ पर Darbaan में अगर आप खदानों के मालिक देखेंगे तो वो आपको एक ह्यूमन लगेंगे, हाँ भाई वो मनुष्य है, उनके भी अपने कुछ इमोशंस हैं, भावनाएं हैं। पर आप दूसरी तरफ गैंग्स ऑफ वासेपुर को देख लीजिए या और भी ऐसी कई सारी अस्सी नब्बे के दशक में बनी हुई फिल्में, वहाँ पर जो मिल, कपड़ा मिलों के मालिक वगैरह है या अन्य कोई मिल वगैरह के मालिक वगैरह है, कारखानों के मालिक वगैरह है, या अभी The White Tiger में जो आ, जो मालिक जिसको दिखाया है, बिल्कुल दरिंदों की तरह, राक्षसों की तरह, उनमें कोई इमोशंस के लेयर्स नहीं। ये हमेशा कहते हैं कम्युनिस्ट की भाई कैरेक्टर्स में ये ऐसे ग्रे शेड्स होने चाहिए, ऐसे ब्लैक एंड व्हाइट कैरेक्टर्स नहीं होने चाहिए, पर ये खुद अपनी फिल्मों में इसी प्रकार से समाज का ब्लैक एंड व्हाइट चित्रण ही करते हैं। उनके कैरेक्टर्स में कोई कोई इमोशनल लेयर्स नहीं होते। तो यहाँ पर अगर आप Darbaan में देखेंगे तो ये जो खदानों के जो मालिक है, फिल्म की शुरुआत में ही कई सारे अलग अलग खदानों के मालिकों को दिखाया है, उनको भी एक ह्यूमन दिखाया है, उनकी भी अपने अपने इमोशंस है, प्रॉब्लम्स है। तो ये एक मतलब रियलिस्टिक समाज का चित्रण हम इसको कह सकते हैं। पर अगर आप Darbaan के रिव्यूज पढ़ेंगे ना तो आपको बड़ा आश्चर्य होगा कि इस फिल्म को किस कारण से उन्होंने क्रिटिसाइज किया है। देखिए, टेक्निकल बातों के कारण क्रिटिसाइज नहीं किया, ये कहकर उन्होंने Darbaan की आलोचना की है कि Darbaan में जातिवाद को क्यों नहीं दिखाया, भेदभाव को क्यों नहीं दिखाया, नरेंद्र त्रिपाठी और रायचरण इनके बीच में किसी भेदभाव को क्यों नहीं दिखाया, ये सब कुछ इतने अच्छे से मिलजुल कर प्रेम से रहते रह, क्यों रहते हुए उनको दिखाया गया है, ये इतना अच्छा समाज का चित्रण क्यों किया गया है, ये रियलिस्टिक नहीं है, ये बातें कही है।
ये इन ये बातें कहकर उन्होंने Darbaan की आलोचना की है। और विश्वास करिए, The White Tiger में जिस प्रकार से समाज का चित्रण किया गया है, वैसा समाज का चित्रण अगर Darbaan फिल्म में किया जाता तो अभी तक इस फिल्म के जो डायरेक्टर है उनको मतलब इतना अप्रिसिएशन मिलता, इतना इंटरनेशनल उनको आ, उनको उनकी प्रशंसा की जाती राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कि आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं The White Tiger को किस प्रकार से कितना कितनी प्रशंसा वगैरह उसको मिल रही है। तो ये टेक्निकल बातें, कई लोग कहते हैं कि भाई टेक्निकल बातों के कारण ये पुरस्कार वगैरह मिलते हैं, इंटरनेशनल अप्रिसिएशन वगैरह मिलता है, ये सब खोखली बातें हैं। अब आ, फिल्म के मेरे एक्सपीरियंस की अगर मैं बात करूँ तो फिल्म ने कई जगहों पर मुझे इमोशनल किया। Sharib Hashmi, मतलब उनका परफॉर्मेंस फिल्म में सच में गजब का था। Sharad Kelkar, उन्होंने अनुकूल के कैरेक्टर पर वो बिल्कुल परफेक्टली सूट हो रहे थे, उन्हें ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता भी नहीं थी। इसके अलावा Rasika Dugal, बहुत ही एक छोटा सा केमियो हम उनका कह सकते हैं, पर उनका परफॉर्मेंस भी फिल्म में बढ़िया था। कुल मिलाकर फिल्म ने मुझे इमोशनल किया कई जगहों पर। हालांकि एंडिंग इसकी और बढ़िया हो सकती थी, और ज़्यादा इमोशनल फिल्म के अंत में हमें किया जा सकता था, पर फिर भी जितना कुछ लिमिटेड बजट में उन्होंने फिल्म बनाई है उसके लिए इस फिल्म के मेकर्स की सच में प्रशंसा हमें करनी होगी। मैं Darbaan को दूंगा eight out of ten stars. Parental guidance की अगर हम बात करें तो फिल्म में कोई सेक्स नहीं है, न्यूडिटी नहीं है, कोई वायलेंस नहीं है। आप अगर अपने परिवार के साथ में इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो बिल्कुल देख सकते हैं। बाकी आपने अगर इस फिल्म को देखा है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। जय श्री राम, वंदे मातरम।